नमस्कार आज मैं गेहों की आटेस से चीला बनाऊंगी तो बनाने से पहले आप इंग्रेडिन्स देख लिजे यहाँ पे एक कटोरी गेहों काटा है दो टमाटर है इसको कद्दू कस कर ली हूँ आप चाय तो छोटे चोटे टुकड़े में काड़ भी सकते हैं थोड़ा सा हर बना लेते हैं तो सबसे पहले मैं एक टोपली हूं इसमें यह आटे को डाल लेती हूं और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको इसका पेश्ट बना लेते हैं पान डाल के इसको पेश्ट बना लेते हैं यह देखे पेश्ट बन गया है अब इसमें और भी सामगर डाल देते हैं यह टमाटर डाल दे रही हूं दन्या काली मेर्ज पाउडर जीरा चिली प्लैक्स और यहां पर दो आलू बोईल करके और इसको कद्दुकस कर ली हूं इसको भी इसमें डाल लेते हैं इसको मिला लेते हैं पहले यह देखिए यह समिक्स हो चुका है अब इसमें नमक डाल लेते हैं यह देखिए इसमें नमक भी मिक्स हो गया है अब चलिए बना लेते हैं चिला यहां पर मैं तावा रख दी हूं अब इस पर हल्का सा तेल भी लगा दी हूं अब इस पर एक कल्ची डाल देते हैं चोटा बड़ा आप अपने हिसाब से बनाईए गन यह देखिए एक तरफ हो गया है अब इसको पलट लेते हैं यह देखिए ऐसे दोनों तरफ पलट उलट पलट के पका लेते हैं यह देखिए चीला बनके तयार हो गया है तो आप भी घर भी बनाएगा अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहा है तो हमारे वीडियो को लाइक है सब्सक्राइब करें और अपना कमेंटर में चाहिए धन्यवाद